सो गाइस, ये हम लोग का लैपटॉप का जो बॉक्स है वो आ गया है। इसका अब हम लोग UNBOXING करेंगे। सो, ये है लैपटॉप का ओरिजिनल बॉक्स, इसके अंदर ही लैपटॉप है Tuf A fifteen. तो इसको भी खोलते हैं हम लोग। ये है बैक का सील। तो ये हम लोगों ने ओपन कर दिया है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। और ये है मेन लैपटॉप, इसको अभी हम लोग साइड में रखते हैं। तो इसके अंदर पहले आप लोगों को मिलता है ये यूज़र गाइड, इसके साथ ये खोलने पर आप लोगों को मिलता है ये इसका चार्जर जो अडाप्टर है, और इसके साथ ये केबल जहाँ से आप लोग इसको चार्ज करेंगे। और इस साइड में और कुछ नहीं आपको मिलता है इस लैपटॉप के साथ। ये रहा आप लोगों का लैपटॉप, इसको धीरे से हम लोग निकालते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये है बॉनफायर ब्लैक वाला वेरिएंट। इसको हम लोग खोलते हैं। सो गाइज, तब लैपटॉप में चार्ज नहीं था, मैंने इसे लैपटॉप को चार्ज कर दिया है। तो इसको चलिए स्टार्ट करते हैं। ये पावर बटन ऑन, जैसे कि आप लोग आर जी बी देख पा रहे हैं, बहुत मस्त है इफेक्ट्स। सो अभी ऑन हो रहा है। Asus का लोगो आप लोग देख सकते हैं। तो अभी जो ये आर जी बी कीबोर्ड है वो स्टैटिक मोड पे नहीं है, ये शायद से साइकिल मोड में है, कलर चेंज हो रहा है एक टाइम के बाद। सो, अभी विंडोज़ ऑन हो चुका है, तो अभी मेरे को ये कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा।
सो, ये लैपटॉप के साइड में रेड बॉर्डर्स दिए हुए हैं, तो आप लोग देख सकते हैं ये पूरा सारे बॉर्डर्स रेड है। और इसका अगर फ्रंट व्यू हम लोग देखें तो ये लैपटॉप ऐसा दिखता है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि टफ गेमिंग लिखा हुआ है। और यहाँ पे चार नोटिफिकेशन लाइट्स है, अभी एक जल रहा है because the laptop is right now on. So guys, मैं आप लोगों से अभी एक बात कन्फेस करूँगा कि मैं एक्चुअली इन सब में एकदम प्रोफेशनल नहीं हूँ। मैं <laughs> ये ऐसा टाइप का UNBOXING पहली बार कर रहा हूँ, तो शायद से ये वीडियो उतनी अच्छी नहीं बनेगी जैसे कि बड़े बड़े YouTubers बनाते हैं, पर फिर भी मैंने अपना बेस्ट ट्राई किया है आप लोगों के लिए। सो, आप लोग यार थोड़ा तो सपोर्ट दिखाओ यार अपने भाई को, थोड़ा यार सब्सक्राइब कर दो चैनल को, और थोड़ा अगर पॉसिबल हो तो दोस्तों को भी शेयर कर देना प्लीज़। सो गाइज, अब हम लोग लैपटॉप के स्पेसिफिकेशंस के बारे में देखेंगे कि इस वाले लैपटॉप के साथ आप लोगों का आता है A M D Ryzen five forty six hundred H, और ये है प्रोसेसर आप लोगों का थ्री गीगाहर्ट्ज़ का, और इसका जो रैम है वो है आठ जी बी का रैम। और जो इसका इनबिल्ट जो ग्राफिक्स आता है वो आता है आप लोगों का A M D Radeon graphics processor. तो ये ग्राफिक्स आप लोगों का प्रोसेसर के साथ इनबिल्ट है। और जो मेन Graphics card है वो है आप लोगों का Nvidia GeForce G T X sixteen fifty Ti का Graphics card. सो इस लैपटॉप के जो स्पेसिफिकेशंस है वो तो बहुत सही है। और डिस्प्ले आप लोगों का जो है वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का है। और आप लोग कीबोर्ड देख सकते हैं, कीबोर्ड पूरा आर जी बी है। मैं थोड़ी देर बाद आप लोगों को दिखाऊंगा कि और भी कलर्स इसमें हैं। और मैं इस आर जी बी के आर जी बी कीबोर्ड के ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा कि आप लोग इससे इससे क्या इफ़ेक्ट्स आप लोगों को मिलते हैं, कौन सा कौन सा कलर है। सो, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी ये कीबोर्ड आर जी बी की मोड में है, स्टैट मतलब ये साइक्लिक मोड में है आर जी बी का। तो थोड़े टाइम में कलर्स चेंज हो रहे हैं। यार आप लोगों से सिर्फ मैं एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यार प्लीज़ चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब कर दो, प्लीज़ यार मेरे को थोड़ा सपोर्ट करो। मैं इस लैपटॉप के बारे में और भी वीडियोस बनाते रहूँगा, तो आप लोग प्लीज़ चैनल को रेगुलरली देखिएगा। इसके लैपटॉप्स के जो रिव्यू, इस लैपटॉप के जो रिव्यू रिव्यू है वो भी मैं जल्दी लाऊंगा। सो आज के लिए वीडियो ख़त्म करते हैं यार, thank you.